हेलो एवरीवन, आज मैं आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ sewai upama की रेसिपी। दोस्तों ये तो रेसिपी ऐसी है ना, इसमें खूब सारी सब्जियाँ जाती हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, क्योंकि आप इसे ठंडा या फिर गर्म किसी भी तरह से इंजॉय कर सकते हैं। बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर बच्चे बड़े सभी का ये बहुत ही फेवरेट होता है। तो आप भी एक बार ना इस तरह से ज़रूर से बनाइएगा। और यदि आप sewai upama बनाते हैं, आपसे चिपक जाता है, एकदम खिले खिले अलग अलग नहीं बनते हैं, तो आज से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इस तरह से बनाएंगे तो आपके भी sewai upama एकदम अलग अलग एकदम खिले खिले बनेंगे।
तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं।
तो sewai upama बनाने के लिए सबसे पहले हमें सेवई को भून के तैयार करना होगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये एक चम्मच इसे घी ले लिया है और एक कप हमने यहाँ पे ये सेवई ले लिया है। इसको लो फ्लेम पे ना हम रोस्ट कर लेंगे ब्राउन होने तक। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे एकदम ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसे भून लिया है और देखिए इसका जो कलर है ना, देखिए कैसे हल्का हल्का ये चेंज हो गया है। तो बस इतना ही हमें इसे भूनना है। और यहाँ पे हमने लो टू मीडियम फ्लेम पे भुना तो ये परफेक्टली एकदम अच्छे से भुन गया है। तो ये देखिए इसका कलर कितना अच्छे से यानी लाइट ब्राउन हो गया है। तो बस यहाँ पे हम इसके फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसे हम ठंडा होने देते हैं, साइड में रखते हैं। तब तक इसको ना बॉयल करने के लिए हम एक पानी चढ़ा लेंगे गर्म होने के लिए। तो पानी में अच्छे से आ गया है बॉयल। तो अब इसमें ये हमने आप यहाँ पे सेवई को डाल देंगे जिसको हमने भून के तैयार किया था। तो इस तरह से हमने यहाँ पे डाल के मिला दिया। अब इसमें डाल देंगे हम नमक। तो यहाँ पे एक छोटा चम्मच जितना नमक डाल दें, जिससे इसे बॉयल होते समय ही इसमें नमक का हल्का फ्लेवर आ जाएगा। तो इसको तीन मिनट के लिए हम इसे बॉयल कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे तीन मिनट के लिए बॉयल कर लिया है। अभी इसे भी देखिए एकदम परफेक्ट देखिए बॉयल हो गए हैं। तो अब हम यहाँ पे फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ना हम स्ट्रेन कर लेंगे। तो देखिए एकदम परफेक्ट बॉयल हो गया है। तो यहाँ पे हमने फ्लेम को ऑफ कर दिया सिर्फ तीन मिनट के लिए। यहाँ पे दो से तीन मिनट में ही अच्छे से बॉयल हो जाते हैं। तो अब इसे हम छान लेते हैं। तो छानने के लिए यहाँ पे हमने एक स्ट्रेनर में यहाँ पे इस तरह से ऐसे छान लिया है। अच्छा, सेवई को हमने छान लिया है। ये ना और ज़्यादा ना पके यानी कि स्टिकी ना हो, इसलिए ना यहाँ पे इसे ठंडा पानी थोड़ा सा डाल दें, जिससे कि सेवई जो है ठंडी हो जाए, इनके कुकिंग प्रोसेस है वो जो बंद हो जाए। तो इसको साइड में रखते हैं। अब हम इसके लिए मसाला तैयार करते हैं यानी कि सब्जी वगैरह की। तो इसके लिए यहाँ पे कढ़ाई में हमने डाल दिया है दो चम्मच ऑयल। ऑयल के गर्म हो जाने पे एक छोटा चम्मच जितना हमने डाल दिया है राई, यानी कि मस्टर्ड सीड्स जो राई वाली होती है ना वो डाला है। चार से पाँच करी पत्ता डाल दें, एक छोटा चम्मच उड़द दाल डाल देंगे और एक छोटा चम्मच यहाँ पे चना दाल डाल दिया है, जो फुटाना होता है ना, यानी रोस्टेड चना दाल, वो वाला डाला है। अब दो टेबल स्पून यहाँ पे हमने डाल देंगे पीनट्स। इसे हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। तो ये जब है ना ये फ्राई हो गए हैं तो अब इसमें डाल देंगे हम हरी मिर्च। तो एक दो हरी मिर्च जितना आपको तीखा खाना हो उतना मिर्च डाल दें और उसके साथ में एक छोटे साइज का प्याज कटा हुआ डाल दें, यानी कि दो से तीन टेबल स्पून में यहाँ पे प्याज को डालना है बारीक कटा हुआ। और प्याज के लाइट ब्राउन हो जाने पे इसमें हम डाल देंगे सब्जियाँ। तो दो टेबल स्पून डाल दिया हमने इसमें बारीक कटा हुआ गाजर, दो टेबल स्पून डाल दिया हमने बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। अब इन्हें मिला लेते हैं और इन्हें ढक देते हैं जिससे कि सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट हो जाएँ, यानी कि थोड़ी पक जाएँ। तो बीच में एक दो बार इसे लिड को हटा के इसे मिक्स कर लें।
तो यहाँ पे ना इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा मसाला, यानी कि यहाँ डाल देंगे हम वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून इसमें हम डाल देंगे नमक, यानी कि स्वाद के अनुसार डाल देंगे। और एक बार इसे फिर से ढक देते हैं जिससे कि सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट हो जाएँ। तो एक मिनट के लिए यहाँ पे हमने ढक दिया था। एक मिनट बाद हमने लिड को हटाया है और सब्जियाँ ना अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो गई हैं हल्की क्रंचीनेस के साथ। तो अब इसे यहाँ पे हम डाल देंगे इसमें मटर। तो मटर को ना पहले हमने यहाँ पे बॉयल किया था, तो इसलिए यहाँ पे हमने इसे लास्ट में डाला है। यदि आपके कच्चे मटर हो तो इसे पहले ही डाल दें, बाकी सब्जियों के साथ में ही। तो मटर डालने के बाद में यहाँ पे हमने सेवई भी डाल दी है, जिसको हमने बॉयल करके तैयार किया था। अब हल्के हाथ से इस तरह से इसे मिलाते हुए हम इसे इसे सब्जियों के साथ में इसे कोट कर लेंगे, यानी कि इसको इसके साथ में अच्छे से हमें मिला लेना है। तो ये देखिए परफेक्टली ये मिल गई हैं। तो एक मिनट के लिए ना हम यहाँ पे इसे मिलाने के बाद में कवर कर देंगे, जिससे कि ना इसका जो सब्जियों के साथ में फ्लेवर है ना वो ऐसे सेवई में अच्छे से आ जाए, यानी कि इसे अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बस एक मिनट के लिए यहाँ पे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हमें कवर करके पका लेना है। तो अब यहाँ पे sewai upama हमारा तैयार है। बस इसके ऊपर से आधा से लेमन कटा हुआ उसका जूस डाल देंगे, यानी कि एक चम्मच इतना लेमन जूस डालेंगे और इसे एक टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसे मिला देंगे। और ये लीजिए, देखिए कितना एकदम खिला खिला अलग अलग है ना, ये sewai upama आपका बन के तैयार है। ठंडा होने के बाद भी दोस्तों ये ऐसे ही रहेगा, तो बिना किसी टेंशन के इस तरह से sewai upama एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए कितने एकदम खिले खिले बने हैं ना, ये देखिए एकदम इतने लाजवाब लग रहे हैं देखने में, खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और ना बच्चों को आप तो इन्हीं के साथ में सब्जियों को डाल के अच्छे से खिला सकती हैं, बच्चे इसे मना भी नहीं करते हैं, वो बहुत भी पसंद से खाते हैं। तो आप भी एक बार इस तरह से sewai upama की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। यदि आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाली नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आपसे मिस ना हो।